लेकिन लोकतंत्र है, इसमें जय, विजय, पराजय ये सब कुछ समय पर आती हैं, मिलती हैं। आदरणीय Yogi जी का खूब परिश्रम रहा है, लोग उनको चाहते थे, सुनना चाहते थे, वह लोगों के बीच में गए। जनता जानती है कि यह देश सुरक्षित भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में ही है।
नमस्कार, मैं हूँ देबांजलि मोइत्रा। तीन बड़े राज्यों में Congress को मिली जीत के बाद कहा जा रहा है कि BJP के लिए 2019 की राह थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, लेकिन गृह मंत्री Rajnath Singh के बेटे और नोएडा विधायक Pankaj Singh ये बिल्कुल नहीं मानते हैं। यूपी के BJP महामंत्री Pankaj Singh का मानना है कि लोकतंत्र में जय पराजय तो मिलती रहती है, लेकिन हम पराजय से घबराते नहीं।
कभी परिणामों ने नहीं उठाया, निरंतर हर पल इस देश को आगे ले जाने के लिए अपने संग।
चुनावी नतीजों के अलावा Pankaj Singh ने राफेल मुद्दे पर भी Congress को घेरा, तो वहीं Yogi की रैली की वजह से BJP को मिली हार के आरोप पर भी Pankaj Singh ने बेबाक जवाब देते हुए कट्टर Hindutva की परिभाषा को भी विरोधी पार्टियों को समझा दिया।
2019 के चुनाव नज़दीक हैं, ऐसे में BJP की नई रणनीति जिसके तहत वो लोग घर घर जाकर केंद्र और राज्य सरकार की नीतियों का प्रचार कर रहे हैं। ऐसे में हमारे साथ हैं नोएडा के विधायक Pankaj Singh जी। पंकज जी, आप ये Padyatra जो कर रहे हैं, इसका क्या लक्ष्य है?
देखिए, Padyatra महात्मा गांधी जी के डेढ़ सौवीं जयंती वर्ष के उपलक्ष्य में भारतीय जनता पार्टी कर रही है और पूरे देश में ये प्रोग्राम है, अलग-अलग समय में अलग-अलग प्रदेशों ने इसको लिया है। हम लोगों ने 1 दिसंबर से 15 दिसंबर तक में इस कार्यक्रम को लिया है। महात्मा गांधी जी ने अपना पूरा जीवन सत्य, अहिंसा, शांति के लिए उन्होंने लगाया था, आदर्शों के लिए, और जिन आदर्शों और जिन जीवन मूल्यों पर उन्होंने चलने का काम किया था, एक तो वह संदेश लेकर हम लोग लोगों के बीच में जा रहे हैं। बाकी उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार जो हमारी है, उनकी जो जनहित की जो योजनाएं आई हैं, सबका साथ सबका विकास की जो अपनी इस सोच के साथ हम लोग आगे बढ़े हैं, इन सब बातों को लेकर लोगों के बीच में जा रहे हैं। राजनीतिक दल होने का मतलब सिर्फ सरकार में ही रहना या सरकार या सत्ता हासिल करना ही नहीं होता, बल्कि अगर सरकार और सत्ता है तो लोगों के लिए काम किया जाए। जो लोग विकास के दौड़ में पीछे हो गए हैं उनको कैसे आगे लेकर आया जाए, इन सब सोच के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो चली है, इन सब बातों को लेकर हम लोग जा रहे हैं।
जी सर, थोड़ा सा चुनाव की तरफ बात करते हैं। अभी पांच राज्यों में चुनाव हुए थे जिन्हें सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा था, जिनके नतीजे जो भी आए वो BJP के उतने फेवर में नहीं रहे। आपको क्या लगता है कि कहाँ कमी रह गई?
देखिए, कमी कहीं ना कहीं कुछ रही होगी तो उसका आकलन प्रदेश का सर नेतृत्व और हमारा केंद्रीय नेतृत्व बैठकर ज़रूर करेगा, लेकिन इतना तय है कि वोट परसेंटेज अगर ध्यान दिया जाए तो कोई बहुत कम नहीं है। ऐसा नहीं है कि लोगों ने Congress को स्वीकार कर लिया और भारतीय जनता पार्टी को बिल्कुल से नकार दिया, ऐसा नहीं है। दो राज्यों में पंद्रह-पंद्रह साल से सरकारें थीं, और अच्छा काम की थी उसके, क्योंकि पंद्रह साल रहने के बाद भी लोगों ने विश्वास व्यक्त किया है। ये एक हमारे वहाँ के नेतृत्व की एक बड़ी, एक आ, मैं कह सकता हूँ कि बड़ी उपलब्धि है। लेकिन लोकतंत्र है, इसमें जय, विजय, पराजय ये सब कुछ समय पर आती हैं, मिलती हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का हमेशा से ये इतिहास है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की ये यही विशेषता है कि हम सब लोग जय मिलने पर, विजय मिलने पर कभी इतराने का काम नहीं किया है और पराजय कभी मिली है तो उसमें कोई घबराने का काम नहीं किया, बल्कि हमेशा उसी सोच के साथ देश को आगे बढ़ाने के लिए, भारत माता को और नई ऊंचाइयों पर ले जाने की सोच के साथ हम लोग निरंतर आगे बढ़ते रहते हैं, परिणाम की चिंता किए बगैर।
जी, एक एक लहजे से देखा जाए तो पीएम मोदी BJP के पास सबसे बड़ा चेहरा है जो किसी भी नतीजे को प्रभावित कर सकता है। तो क्या लगता है जिस तरह से कर्नाटक और गुजरात में पीएम मोदी ने तीस तीस रैलियां तक की, तो ऐसे में कहीं ना कहीं क्या ये कमी रह गई? अगर वो शायद और अगर उनकी दो चार रैलियां और हो जाती तो शायद ये तीनों स्टेट आपके हाथ से नहीं जाती।
देखिए, राज्य सरकारों का चुनाव राज्य की सर, सरकार की या वहाँ के नेतृत्व की जो नीतियाँ होती हैं, वहाँ के कामकाज होते हैं, उसके आधार पर वहाँ का चुनाव होता है। और इसमें कहीं पर भी कोई दो राय नहीं है कि हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति लोगों का विश्वास है और लोग यह जानते हैं, देश हमारा यह भली भांति जानता है कि देश को ऊंचाइयों पर ले जाना है, भ्रष्टाचार को समाप्त करना है, आतंकवाद को समाप्त करना है। तो यह काम सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रवादी विचारधारा के साथ ही किया जा सकता है, जिसका प्रतिनिधित्व हमारा नेतृत्व श्रद्धेय नरेंद्र मोदी जी के रूप में, आदरणीय श्री अमित शाह जी के रूप में आ, काम कर रहा है।
लेकिन सर एक और चीज़ है, कहा, कहा यह भी जा रहा है कि जो तीन राज्यों में हार हुई है उसका एक बहुत बड़ा रीज़न Hindutva फैक्टर भी था। जिस तरह से CM Yogi मोदी जी की बजाय CM Yogi जी को स्टार प्रचारक के तौर पर उतारा गया था, उन्होंने पांचों राज्यों में कमान संभाल रखी थी, तो क्या कट्टर Hindutva थोड़ा सा नेगेटिव चला गया?
नहीं, देखिए, स्टार प्रचारक कई लोग थे, सब लोगों ने मिलकर उसमें काम किया है। इसमें किसी एक को यह कहना कि, कि उन्होंने किया और इसकी उनकी वजह से ऐसा हुआ, ये उचित नहीं होगा। सभी लोगों ने परिश्रम किया, भारतीय जनता पार्टी के लाखों लाख कार्यकर्ताओं ने उसमें अपना खून पसीना एक किया है और तब जाके भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर आज स्थापित हुई है। तो सबका उसमें साथ रहा है, सबने परिश्रम किया है। आदरणीय Yogi जी का खूब परिश्रम रहा है, लोग उनको चाहते थे, सुनना चाहते थे, वह लोगों के बीच में गए। लेकिन मैंने कहा कि फिर भी जय पराजय लोकतंत्र में मिलती रहती है, इससे परिणाम कैसा भी हो, इससे कभी कदम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का, नेतृत्व का कभी परिणामों ने नहीं रोका है। हम लोग निरंतर हर परिस्थिति में बस देश को आगे ले जाने के अपने संकल्प के साथ आगे बढ़ते रहते हैं।
Congress ने राफेल को एक बहुत बड़ा मुद्दा बताया बनाया था, लेकिन अभी आज ही सुप्रीम कोर्ट ने उसकी सारी राफेल से संबंधित याचिकाओं को खारिज कर दिया है। तो आपको क्या लगता है कि क्या BJP इस मुद्दे को किस तरह से आगे पलटवार करेगी Congress?
देखिए, विपक्ष है, उनका अपने मुद्दों को वह उठाते रहते हैं, लेकिन आ, हमारी सरकार, हमारी पार्टी समय समय पर उसका जवाब भी देती रहती है और जनता जानती है कि यह देश सुरक्षित भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में ही है, भारतीय जनता पार्टी के सरकार में ही सुरक्षित है। और इसीलिए, और खैर अब विपक्ष का अपना काम है, वह समय समय पर अपनी बात वो कहते रहते हैं, लेकिन आ, वह अपने आप थोड़े दिनों में खुद ही धराशायी होते भी रहते हैं।
सर, अब तीन राज्यों में इनमें जो हार मिली है उससे कहीं ना कहीं BJP की एक आंकड़े के लिहाज से देखा जाए तो करीब 40 सीटों को नुकसान होता तो दिख रहा है। तो ऐसे में जो सारी उम्मीदें हैं वो यूपी पर आकर टिक गई हैं और आप खुद यूपी देख रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या लगता है कि एसपी बीएसपी के गठबंधन को हराने के लिए BJP अब कौन सी नई रणनीति तैयार करे?
देखिए, जिस तरीके का परसेंटेज और इस चुनाव में भी 15-15 साल की सरकार रहने के बावजूद जिस तरीके का विश्वास जनता का भारतीय जनता पार्टी को मिला है, मैं यह देख के मैं और विश्वास के साथ मैं अब कह सकता हूं कि किसी के भी एक होने से भारतीय जनता पार्टी के 2019 में जीत के परिणाम पर कहीं पर भी कोई असर नहीं पड़ने वाला है। 2000 आज मैं फिर से दोहरा रहा हूं, बार-बार कहता हूं और मैं फिर से कह रहा हूं, जब आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के सामने इतना विश्वसनीय नेतृत्व किसी भी और दल के सामने नहीं है। 2019 में हम बड़ी जीत हासिल करेंगे और 2014 से भी बड़ी जीत हासिल करेंगे। और उत्तर प्रदेश में भी मैं कहूं तो हमारी 73 थी, वो 72 71 नहीं होंगी, बल्कि 73 के हम सब लोग 80 होंगे, लेकिन उसमें एक सीट की भी कमी नहीं आएगी, इतना मैं बहुत विश्वास के साथ में कह सकता हूं।
सर, लखनऊ में एक पोस्टर था जो अभी आफ्टर इलेक्शन आया, नतीजों के बाद वो बहुत विवादों में रहा, जिसमें Yogi जी को आगे कट्टर तो Hindutva का चेहरा बताकर लगाया गया था। क्या लग रहा है कि कहीं कहीं ना कहीं BJP कार्यकर्ताओं में कुछ टूट फूट कुछ इस टाइप का?
नहीं, मुझे मुझे इसकी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन आ, मैं Hindutva तो सबको समाहित करके सबके साथ लेकर चलने का नाम है और इसीलिए इसमें हमारे यहाँ यह कहते हुए ना, कट्टर Hindutva मतलब सबको और ज़्यादा साथ में लेकर चलना, कट्टर Hindutva मतलब और ज़्यादा वसुधैव कुटुंबकम की अपनी भावना को और मजबूत करके चलना, कट्टर कट्टर Hindutva का मतलब सभी सुखी रहें, सभी अपनी जगह पर प्रसन्न रहें, यह इन सब भावों को लेकर चलने का मतलब है। कहीं पर भी कोई विभाजन नहीं, सब एक हैं, इस सोच के साथ चलने के लिए का है, नाम है। तो वह इस सोच के साथ कहीं पर भी किसी को कोई पराजय का कोई कारण बने, यह तो सोचा भी नहीं जा सकता है। हम लोगों ने तो हमेशा सबके साथ और सबके विकास की हम लोगों ने बात की है, सबको साथ लेके चलने का काम किया है। और कभी ये जात और मजहब के नाम पर राजनीति किया अगर किसी ने है तो समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और अन्य विपक्ष के दलों ने इसको किया है। और ऐसी राजनीति को, ऐसी सोच को जनता ने अब नकारना शुरू किया है। आने वाले समय में ऐसे लोगों को और करारा जवाब प्रदेश और देश की जनता देगी।
अभी आप राज्य में हैं, यूपी में हैं, क्या माने कि 2019 में क्या आप केंद्र में जाने की कोशिश करेंगे या लोकसभा चुनाव लड़ेंगे? हम आपको केंद्र में कब देखें?
नहीं नहीं, कभी नहीं नहीं, उत्तर प्रदेश अपने आप में इतना बड़ा राज्य है और मैं अपने नेतृत्व का, मैं आदरणीय श्री अमित शाह जी और अपने पूरे प्रदेश के नेतृत्व का, राष्ट्रीय नेतृत्व का मैं बहुत आभारी हूँ कि हम लोगों को पिछले छः सात सात साल से ऊपर हो गए संगठन में महामंत्री के रूप में काम करने का अवसर रहा, उससे पहले मैं काम करता रहा हूँ। तो इतने कम उम्र में, इतने बड़े राज्य में और विश्व के सबसे बड़ी पार्टी में काम करने का अवसर उन्होंने दिया और यहाँ पर नोएडा जैसी सीट से चुनाव लड़ने का अवसर भी पिछली बार 2017 के चुनाव में दिया है। मैं बहुत आभारी हूँ और पार्टी जो कहती है हम सब लोग वो हमेशा उसी को फॉलो करते हैं। जब कहा चुनाव नहीं लड़ना है, संगठन में काम करना है, तो वह काम किया। चुनाव लड़ना है, यहाँ से लड़ना है तो यहाँ आकर चुनाव लड़े। पार्टी सर्वोपरि है, जो पार्टी का निर्णय होता है हम सब लोग वही फॉलो करते हैं।
सर, आपने हमारे लिए इतना कीमती वक्त निकाला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, जय श्री राम, धन्यवाद, जय श्री राम।
Thank you so much. Thank you sir, thank you.
आपको बता दें कि BJP पूरे प्रदेश में 1 से 15 दिसंबर तक Padyatra निकाल रही है, जिसके जरिए मोदी और Yogi सरकार की योजनाओं को जनता तक पहुंचाया जा रहा है। BJP नेता Pankaj Singh ने नोएडा में पार्टी की ओर से 14 दिसंबर को कार्यकर्ताओं के साथ Padyatra निकाली, जिसमें सैकड़ों BJP कार्यकर्ता Pankaj Singh के नेतृत्व में Padyatra में जुटे।